प्रेस्ट क्या हुआ है कि 90 पर्षेंट लोग इलक्ति क्या चाते हैं अभी जो पता है सर्वे में इसलिए जिसने सर्वे कराया अधर्वाइज वैसे आपको बात बनाने के लिए हम प्रेस कानफरेज में बताने वाले नहीं थे इसमें बैलेट पेपर से चुनाव नहीं होगा आप लोग करायेंगे सब मिलजूल के करायेंगे पूरा देश तयार है कानूनी रास्ता क्या है कानूनी रास्ता तो सुप्रीम कोट है सुप्रीम कोट इसमें आदेश कर दे जिस तरह से बाहर के मुलकों की सुप्रीम कोट ने आदेश कर दिया कि जिस भी इलेक्शन में थो हम उमीद करते हैं इस देश की सुप्रीम कोर्ट भी समझे और एक्टिव हो जो कि अभी इस देश को लग रहा है जितना सुप्रीम कोर्ट को एक्टिव होना चाहिए इस देश की सुप्रीम कोर्ट उतनी एक्टिव नहीं है और सुप्रीम कोर्ट को जितनी बड़ी करके और इसमें इमिजिट फैंसला सुनाने की जूरत है सुवर मोट एक्षन लेने की बीजूट पड़े तो ओके लेना चाहिए आज नया क्या था इस पीसी में क्योंकि लगातार पीसी तो ही रही है तो आज नया यह था कि जहां भी इवन टाटा नमक हो आप अड़र्टाइ टेंडर्ड यह कोई कहीं से लाइसेंस नीसतरए निया यह देश के लिए सबसे जीने और मडने की लाइन की के लिए सबसे वादिकार कोई है तो वोटिंग आपनी इस पूरे देश की ववागी दारी करतें यह ववास्ता समभालने का काम अकेले राश्ट्रपति का नहीं है इनके ब्रोसे बैठके देश आंक मूंद के सो नहीं सकता ये लोग अगर कुछ गलत लोग भी इन पदों पे पहुंच जाएं तो देश का बेड़ा करक हो सकता है और आज कल जो भी कुछ चल रहा देश में सब लोग कहते हैं इवन प्रैमिनिस्ट से एक ही औफिश से काम चल रहा देश का democracy बची नहीं है कंगीजर कर के सब लोग असली देश जोई लोग हैं सर यह तो आप भी जानते कि इस तरीके से इव नहीं हटेगी फिर इसके पीचे मकसद क्या आप लोग है यह हमने कहां कहां इस तरह से नहीं है इसलिए जिसने सर्वे कराया अदरवाइस वैसे आपको बात बनाने के लिए करेंगे बड़े लेवल पर अभी हम उसको जानबुज करेंगे अभी कुछ सर्वे और बीचल रहे हैं अदरवाइस वह संसा जो ही सर्वे कर रही है उन पे भी कहीं कोई अंकुस लगाएगा इसलिए हम फोड़ी सी कोपनियता कुछ दिनों के लिए रखना चाहते हैं और हम प कैसे हैं कुछ रहां पूछक यह द लोगों से आपने पूछा है जिन लोगों झीमारिे कैसे अंदोलन के साथ इस प्रोग्राम के शाथ क्योंकि यह देश की इसली बात यह धंग की बात है इवेम हटाओ, देश बचाओ, बैलेट पेपर से एलेक्शन कराओ, और ढॉंग से देश को बचाओ सर यह नंबर बहुत कम ही है, चार लाग पैसट हजार का नंबर दिया गया, पुरे देश में 140 करोर की अबादी है, आपका नंबर बहुत कम आ रहा है अब नंबर भी और लेने पड़ेंगे, वो लगातार अभी आप देखोगे तो मोबाइल पे टका टक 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 इस तरह से मिसकोल आ रहे हैं अब किसी के यहां से फंडिंग नहीं हो रही है, सब हमारी पॉकेट से हो रही है, जितने लोग इसमें शामिल हैं और ना फंडिंग की इसमें जूरत है, यह लोगों का अंदोलन है, यह फंडिंग करके कोई लोगों को बैकाना फुसलाना थोड़ा है, यह जुठा परचार थोड़ा करना है, यह लोगों का अंदोलन है, लोगों के दिल की बात है, इसलिए इसमें भारी फंड की जूरत भ और देश और जागरूख होगा देहात में पूरे देश में अब जा के देखो के थोड़े रोट से हटाओ गई भी आप भी अरे नहीं नहीं है सानी इससे यह पता चलता है आप लोग भी कितने उच्छाइथ हैं और हमें प्रेना दे रहे हैं कि आप प्रेस कॉंफरेंस के तरफ दिवाली है आप यह नहीं मुद्दा उठाए पड़ें लोग राम राजी की खुशियां मना रहे हैं यह मैं पहले भी बोल चुका हूं देखो ना राम राज्य था ना राम राज्य है ना होगा यह देश सविधान से चलेगा और इसमें वैवस्ता होगी रामी वैव इतना सारा पैसा इतने सारे चंद पूंजी पतियों को सब कुछ दे दिया और उसमें से जो कमिशन है बार बार लोग बोल रहे हैं बड़े पॉलिटिशियन नेता कि उसारा का सारा एक तो सत्यपाल मलिक जो गवर्नर थे उन्होंने तो बताई दिया कि अडानी के पास इतना पैसा हो सारा का सारा प्रैमिनिस्टर का पैसा है अब ओपनली कह दिया यह बाते और देश के सिर्स्तान पे बैठी हुए लोगों को आम ल पैसा चंद लोगों के पास है वो पैसा दब के लो और देने की कती जूटनी या ना यह ना तो किसान शहाजार लेके वोट देगा ना कोई ना कोई राम के मंदिर पे वोट देगा यह सारे ड्रामे तो इसलिए हैं कि मसीन के से गडबड करके जीतना है और लोगों को भरम रहता रहे तो एक रही है कि जो अटानी हमबानी की जो पैसे भी पक्षी पाटियां जो चुनाब कि उनके कोई दूसरे मुद्दे नहीं इसलिए अरोप लगाती है अरे क्या देश में प्रियंबल यह कहता है सिविदान का देश में आर्थिक समानता होगी और आर्थिक समा अगर सबको इसेदारी मिले आगे बढ़ने के लिए ताकि धन संचय एक जगए ना हो और दन संचय कैसे हो रहा कि लोगों के पास अंदाज लगालों इस देश के सारे के सारे जिन लोगों को चेक एंड़ बैलेंस करना होता है इन कंपनी के उपर इनकी नाक में नकेल रखन देश की चनता को पता नहीं होता और देश की सुरक्षा करने का आर्थिक नीतियों की तक ब्लसा करने का सब शुर।